देंगू बुखार एक ऐसा बुखार है जो जानलेवा सिध्ध हो सकता है ये एडीज मच्छर के काटने से फैलता है आप डेंगू से कैसे बच सकते हैं? आईए देखते हैं एडीज मच्छर साफ पानी में पनपने वाला मच्छर है मतलब ये नालो में कम उगता है मगर साफ पानी जहां भी कठा हो जाए बरतनों में, गमलों में या बाथरूम के अंदर भी एडीज मच्छर अपने अंडे दे देता है इसलिए सबसे जरूरी बात है कि अपने घर के आसपास आप साफ पानी कहीं इकठा ना होने दे बरसात के मौसम में हर हफ़ते जाच करें कि किसी बरतन पौधे में पानी इकठा ना हो रहा हो पानी की टंकियों को ढख कर रखें कूलर में पानी ना खड़ा होने दे उसको बदलें घर के अंदर भी बात्रूम में या किचन में कहीं पे भी पानी खड़ाना रहने दे। कुछ लोगों को गलत फैमी होती है कि अगर वो उपर की मंजिल पे रहते हैं तो वहाँ पे मच्छर नहीं आएंगे। एडीज मच्छर कुछ मंजिल उपर तक उड़के आ सकता है। साथ में ध्यान रहे कि आजकल बिल्डिंगों में लिफ्ट होती हैं तो लिफ्ट के द्वारा मच्छर बहुत उची मंजिलों तक भी पहुँच सकते हैं। अपनी खिड़किया और दर्वाजों पर मच्छर जाली लगाएं ताकि मच्छर घर के अंदर घुसी ना पाएं। घर के अंदर कोई भी कीटा नाशक स्प्रे या कॉयल या मशीन लगाकर रखें। सब कुछ दिन भर और रात में दोनों समय लगाकर रखें। क्यूंकि वैसे तो ये मच्छर सुबे के समय काटना पसंद जादा करता है। पर अगर इसको मौका मिलता है तो ये रात में भी काट सकता है। जब भी आप सोएं चाए दुपहर में या रात में तो मच्छर दानी या मच्छर वाला जाल जो होता है वो बेड के अराउंड अच्छे से लगाकर सोएं। और सबसे जरूरी बाब ये मच्छर केवल घुटने के नीचे नहीं काटते। ये सब जगा काट सकते हैं। बारिश के मौसम में या ऐसे मौसम में जब मच्छर बहुत पनप रहे हैं तो आप पूरी बहां के कपड़े पहने जो हाथ और पाउं पूरा अच्छे से ढखे। साथ ही अपनी त्वचा पर जो ढखी नहीं हुई है उस पर मच्छर से बचाने वाली दवा या स्प्रे लगाएं। एडियों के आसपास, घुटनों के पीछे, कोनियों के आसपास, गर्दन पर और कान के पीछे एडिज मच्छर काफी काटता है। जगाहों पर हम मच्छर को दूर रखने वाली दवाई या क्रीम या स्प्रे को लगाना भूल जाते हैं। अब से आप ध्यान रखें और ना भूले। डेंगू बुखार, डेंगू में खत्रे के लक्षिन और डेंगू में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं ये सब आप हमारी डेंगू की पहली वीडियो देखकर जान सकते हैं।